नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। नेहरू की गलती का खामियाजा बरसों तक कश्मीर व देश को भुगतना पड़ा। ये कौन कह रहे हैं? होम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कश्मीर में पैंतालीस हजार मौतों के लिए अनुच्छेद 370 को ठहराया जिम्मेदार। विधानसभा में विस्थापितों से तीन सदस्यों को नामित करने से जुड़ा बिल भी पारित हुआ। जम्मू कश्मीर से जुड़े ओबीसी आरक्षण विधेयक को लोकसभा की मंजूरी मिली है। एक बात आप लोगों को बता दूं, देखिए आप सभी जानते हैं कि 370 और 35 से हटने के बाद जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर। दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं और जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा देखने को मिलेगी। तो ये आप लोग देखिए उसी की बातें हो रही है। और देखिए कोई भी प्रस्ताव राज्यसभा लोकसभा में लाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं आप लोग? विधेयक कहते हैं। और जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से वो पारित होता है, राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, वो कानून में तब्दील हो जाता है, कानून बन जाता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इन्होंने कहा है कि नेहरू कश्मीर मामले को संयुक्त राष्ट्र में ले जाकर की नेहरू ने गलती। और आप देखते हैं कि देखिए मुझे लगता है कि हर इंसान से गलतियां होती रहती हैं। तो अगर आप देखिए वो भी इंसान थे, उनसे भी कुछ लोग गलती मानते हैं, कुछ लोग नहीं गलती मानते हैं, तो अपना अपना विचार है उसमें। और होम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जब हमारी सेना जीत रही थी तब नेहरू ने अचानक युद्ध विराम घोषित कर दिए, इस कारण पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर का जन्म होता है। चलिए तो उसी की बातें हो रही हैं। घर बैठे नौकरी के नाम पर ठगने वाले सौ वेबसाइट बंद हुई। विदेशी धरती से किया जा रहा था इन वेबसाइट का संचालन। गृह मंत्रालय की आई फोर सी की सिफारिशों पर हुई है कार्रवाई। और इस तरह की आप लोग देखते भी रहते होंगे कि घर बैठकर आप नौकरी पाइए, तो इस तरह के झांसे में मत फंसा करिएगा। देश को बचाने के लिए सरकार को मिले छूट, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। नागरिकता कानून की धारा छह की वैधता को चुनौती पर सुनवाई के दौरान की गई टिप्पणी। और कोर्ट ने बुधवार को कहा है कि पूर्वोत्तर के कई राज्यों में उग्रवाद व हिंसा से प्रभावित और देश को बचाने के लिए सरकार को आवश्यक बदलाव की स्वतंत्रता और छूट दी जानी चाहिए। असम में ला, लागू नागरिकता अधिनियम की धारा छह का जिक्र करते हुए प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पांच सदस्यीय संविधान पीठ ने कहा है कि देश के समग्र कल्याण के लिए सरकार को कुछ समझौते करने होते हैं। उन्होंने कहा हम सरकार को कुछ छूट भी देनी होगी। और आज भी पूर्वोत्तर के कुछ हिस्सों में हम उनका नाम नहीं ले सकते, लेकिन ऐसे राज्य हैं जो उग्रवाद और हिंसा से प्रभावित हैं। हमें सरकार को उतनी उतनी छूट देनी होगी वह देश को बचाने के लिए जरूरी बदलाव कर सके। उन्होंने यह टिप्पणी तब की है जब याचिकाकर्ता की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता श्याम दीवान ने कहा है कि धारा छह एक समान रूप से लागू होनी होती है, घुसपैठियों को फायदा पहुंचाती है और जो नागरिकता कानूनों का उल्लंघन असम में करते हैं एक तरह से, ये भी याद रखिएगा।
और एक बात आप लोग याद रखिएगा, अगर हम लोग बात करें सुप्रीम कोर्ट की तो हमारी सुप्रीम कोर्ट हमारी सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। अब आप कहोगे कि पांच न्याय पांच सदस्यीय संविधान पीठ क्यों बनाई गई, छह की बना लेते, सात आठ की बना लेते, दस की बना लेते, यानी कि विषम संख्या क्यों लेते हैं? तो देखिए हमेशा याद रखिए कि मान लीजिए पांच हैं, इनमें से तीन किसी प्रस्ताव के पक्ष में है, तीन उसके विरोध में है, तो कोई रिजल्ट तो निकल रहा है। मान लीजिए अगर छह होते, तीन तीन उसके पक्ष में हो जाते, तो आप देखिए कोई रिजल्ट ही नहीं निकलता। और आप देखेंगे कि आप देखेंगे नागरिकता कानून में धारा छह को असम समझौते के तहत आने वाले लोगों की नागरिकता से निपटने के लिए निपटने के लिए एक विशेष प्रावधान के रूप में जोड़ा गया था। इसके मुताबिक बांग्लादेश समेत निर्दिष्ट क्षेत्रों से 1 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ के बाद और 25 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर से पहले असम आए और तब से वहीं रह रहे लोगों को धारा 18 के तहत भारतीय नागरिकता हासिल करने के लिए अपना पंजीकरण कराना होगा। दीवान ने इस प्रावधान के को गैर कानूनी कानूनी घोषित करने की मांग करते हुए मंगलवार को केंद्र को यह निर्देश देने की मांग की थी कि 6 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन के बाद असम आए भा, भारतीय मूल के सभी लोगों को बसाने व उनके पुनर्वास के लिए वह राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के परामर्श से एक नीति तैयार करे। और पीठ ने सवाल किया कि क्या संसद इस आधार पर असम में संघर्ष जारी रहने दे सकती है कि कानून राज्यों के बीच भेदभाव करेगा। उन्नीस सौ पचासी में आप देखिए असम की स्थिति ऐसी थी कि वहां बहुत हिंसा हो रही थी। उन्होंने जो भी समाधान खोजा होगा वह निश्चित रूप से अचूक होगा। शुरुआत में दीवान ने कहा कि असम के घुसपैठियों से विदेशी अधिनियम की धारा तीन के तहत निपटे जाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि धारा छह का अस्तित्व आज भी असम में अवैध रूप से आने वाले नागरिकों के लिए दावा करने में मदद करता है। एक तरह से ये विधानसभा चुनाव जीते दस सांसद व मंत्रियों का संसद से इस्तीफा। ये अब आप देखते हैं कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में ये विधायक बन चुके हैं ना, तो हो सकता है कि इन्हें कोई बड़ा पद मिले इन राज्यों में, क्योंकि आप देखिए विधायक से बड़ा पद तो सांसद का होता है। अब आप देखते हैं सांसद से बड़ा विधायक का कोई पद मंत्री मिल जाए हो सकता है राज्य में, या मुख्यमंत्री का पद मिल जाए, कुछ भी हो सकता है। और देखिए ये आप लोग याद रखिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर आप विधानसभा और लोकसभा दोनों के लिए चुने जाते हैं तो दो में से एक का आपको सीट खाली करनी होती है। I N D I A की बैठक से तृणमूल ने बनाई दूरी। ये आप देखिए 2024 के लिए जो गठबंधन की बात हो रही है उसी लोकसभा चुनाव के लिए, तो उसी की बातें हो रही है। मोदी को कट्टर देशभक्त राष्ट्रवादी मानते थे प्रणब मुखर्जी। कांग्रेस के सबसे बुद्धिमान, सक्षम और सम्मानित नेताओं में शामिल रहे पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न प्रणब मुखर्जी का दृष्टिकोण पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर बिल्कुल बिल्कुल अलग था। वह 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 न सिर्फ मोदी की शासन करने की कला से प्रभावित थे, बल्कि संघ कार्यकर्ता के रूप में उन्हें कट्टर देशभक्त भी मानते थे।
खूंखार कुत्तों को रखने पर प्रतिबंध लगाए केंद्र, ये हाईकोर्ट कह रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट का निर्देश, तीन माह में निर्णय ले केंद्र सरकार। लोकल को लोकल को दे रहे हैं महत्व, कुत्तों को भी देसी नस्ल को दें बढ़ावा। ये आप देखते हैं कि आजकल हमले हो रहे हैं ना कुत्तों के। दस घटनाओं का या, याचिका में जिक्र किया गया। 10 सितंबर 2022 को लखनऊ के पार्क में मां के साथ टहल रहे व्यक्ति पर इसी नस्ल के कुत्ते ने हमला कर दिया था। 3 सितंबर 2022 को एक पिटबुल ने खुद को खुद को मालिक के पट्टे से छुड़ा लिया और 10 साल के बच्चे को मार डाला था। 13 जुलाई 2022 को लखनऊ में 80 वर्षीय वृद्धा को पिटबुल ने मार डाला था। तो उसी की बात हो रही है, इसीलिए आप देखते हैं कि इस पर ये लश्कर के शीर्ष आतंकी अदनान की पाकिस्तान में गोली मारकर हत्या कर दी गई। ये आप देखिए अदनान छब्बीस ग्यारह मुंबई हमले की मास्टरमाइंड और लश्कर संस्थापक हाफिज सईद का बेहद करीबी माना जाता है। और अदनान ने 2015 में जम्मू कश्मीर के उधमपुर में बीएसएफ के काफिले पर हमले की साजिश भी रची थी इसने। और 2016 में जम्मू कश्मीर के पंपोर में सीआरपीएफ के काफिले पर भी किए गए हमले में भी ये शामिल था। ये आप देखिए राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी खबरें हैं। जमीनी स्तर पर आदेश का अनुपालन न होने पर एनजीटी ने सख्त नाराजगी जताते हुए टिप्पणी की। सिर्फ वेतन लेने लेते हैं या काम भी करते हैं, डीपीसीसी के अधिकारी। ये आप देखिए। और राष्ट्रीय अगर हम लोग बात करें हरित प्राधि अधिकरण की, तो आप देखिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की, तो 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। इंद्रप्रस्थ नगर में दिखेगा भारत की विविधता से भरी संस्कृति का संगम। ये अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का उनहत्तरवां राष्ट्रीय अधिवेशन गुरुवार से शुरू हो जाएगा ना, तो उसी की बात हो रही है। बीजेपी का छात्र संगठन माना जाता है एबीपी को, इसे आप लोग अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद भी कहते हैं। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे इसकी स्थापना 9 जुलाई उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इसका इससे जुड़ा हुआ है ये संगठन। भारत और इंडिया में अंतर नहीं करती एनसीईआरटी। राष्ट्रीय और शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद भारत और इंडिया के बीच अंतर नहीं करती है और संविधान में निहित भावना को स्वीकार करते हुए दोनों को मान्यता देती है। यह जानकारी केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने की है, देखिए बताई है। डिजिटल इंडिया अधिनियम आम चुनाव से पहले लागू होने की संभावना नहीं है। डिजिटल इंडिया अधिनियम के लिए व्यापक विचार विमर्श की जरूरत है। तेईस साल पुराने आईटी अधिनियम को बदलने की होगी कवायद इससे।
ये इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की जब्ती के दिशा निर्देश बनाने को गठित की जा रही है समिति। बीबीए, बीसीए जैसे कोर्स अब होंगे तकनीकी शिक्षा के दायरे में। ये अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने दी मंजूरी। दो हज़ार सैंतालीस तक देश को तकनीकी शिक्षा का हब बनाने बनाएंगे। अच्छे संस्थानों को सीटों की अधिकतम सीमा से मिल मिलेगी छूट, आप देखते हैं। और ऑनलाइन पाठ्यक्रम भी शुरू करेंगे, कर सकेंगे इसे, ये भी कहा जा रहा है। अच्छी बात है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई हुई है हमारी। बाकी आप देखते हैं कि तीन राज्यों में सरकार बन चुकी है बीजेपी की, तो वही यहाँ मुख्यमंत्री बनाने की बात कौन किसे होती है, देखते हैं कौन मुख्यमंत्री बनता है। तेलंगाना में तो आप देखते हैं कि रेवंत रेड्डी बन चुके हैं। तेलंगाना में विधानसभा में कितनी सीटें हैं ये आप लोग बताइएगा, ठीक है। बाबा साहब ने नहीं सोचा था कि इक्यासी करोड़ गरीब सरकारी अन्न के होंगे मुमताज मोहताज, ये मायावती कह रही है, आप देखते हैं। बाबा साहब को आप लोग क्या कहते हैं? संविधान का पिता भी कहते हैं, पहले कानून मंत्री भी थे हमारे। एक घटना से तय नहीं हो सकता है विवाहिता से क्रूरता का मामला, ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। इस तरह के मामले भी खूब आप देखते हैं आ रहे हैं अदालतों में। ये नागालैंड में आप देखिए हॉर्नबिल महोत्सव देखने आए बाईस हजार पर्यटक। ये पूछ लेता है कई बार कि ये वार्षिक उत्सव हॉर्नबिल कहाँ होता है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये नागालैंड में होता है। और नागा जनजातियों के सांस्कृतिक प्रदर्शन है एक तरह से।
नहीं होगी चार्जिंग की चिंता, एक बार में 1500 किलोमीटर तक चलेगी ई कार। AIIT Bombay के भौतिक विज्ञानी ने ब्रिटिश रसायन शास्त्री संग बनाई लिथियम सल्फर बैटरी। अच्छी है, सस्ती है, तीन गुना शक्तिशाली बैटरी भी है। और आजकल आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक वाहनों की ही बात तो हो रही है ज़्यादा। और ये आप देखें हमारी पर्यावरण के लिए भी ठीक है, हमारे पर्यावरण के लिए और ठीक है, स्थिति ठीक रहेगी और प्रदूषण कम फैलाएगा और खर्च भी खर्च भी कम रहता है। हमें पेट्रोल डीजल की भी ज़रूरत कम पड़ेगी उससे। ये है आपका संपादकीय पाठ। ये आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं, तो इसे जरूर देखा करिएगा। पूर्वी सीमा को लेकर सतर्क रहें भारत। ये आप देखते हैं कि भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा से होने वाली घुसपैठ सदा से उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए चुनौती रही है, लेकिन चीन की आक्रामक नीतियों के चलते हमारी उत्तरी और उत्तर पूर्वी सीमाओं पर भी एक बड़ा खतरा बना हुआ है। यह खतरा समय समय पर सिर उठाता रहा है। 2020 के दौरान गलवान में भारत और चीन के बीच सैन्य झड़पों के बाद अब तिब्बत से लगने वाली वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि एलएसी पर भी भारत पाकिस्तान नियंत्रण रेखा की तरह ही सैन्य दृष्टिकोण से संवेदनशील हो उठी है। पिछले तीन साल से वहां निरंतर युद्ध स्तरीय सैन्य तैनाती बनाए रखने रखनी पड़ रही है। ऐसी स्थिति में अब भारत की पूर्वी सीमाओं पर भी संकट के बादल छाए छाते देखे रहे हैं। भारत की पूर्वी सीमाओं से लगने वाले म्यांमार के इलाकों में आजकल गृह युद्ध जैसे हालात बने हुए हैं। इससे पूर्वोत्तर भारत में शरणार्थी संकट उत्पन्न हो रहा है। इस कारण सीमा प्रबंधन का काम जटिल हो गया है और जिससे आप देखिए केंद्र और राज्यों के संबंध भी प्रभावित हो रहे हैं। शरणार्थियों की आड़ में अवांछित तत्व भी घुससे चले आ रहे हैं और जो इस इस संवेदनशील क्षेत्र की सुरक्षा के लिए जोखिम बढ़ा सकते हैं। 2021 में आप देखिए म्यांमार में सैन्य तख्ता पलट के बाद से वहाँ के विभिन्न जनजातीय उग्रवादियों ने उग्रवादियों ने एक गठजोड़ बनाकर म्यांमार की सैन्य सरकार के विरुद्ध युद्ध छेड़ रखा है और इसमें आप देखिए अधिक अधिकतर भारत की पूर्वी सीमा से लगने वाले म्यांमार के प्रदेशों में सक्रिय है। चूंकि एक गुट तथाकथित रूप से सैन्य शासन के खिलाफ लड़ रहे हैं तो विश्व भर में लोकतंत्र के प्रसार के नाम पर दुकान चलाने वाले पश्चिमी देशों के एनजीओ नेटवर्क का इन उग्रवादियों को पूरा समर्थन मिल मिल रहा है एक तरह से। और इन जनजातियों का कई दशकों से ईसाई मिशनरियों ने भी पूरा जोर लगाकर मतांतरण कराया है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय ईसाई मिशनरी लावी का भी उन्हें साथ मिला हुआ है। वे पश्चिमी देशों के इन गुटों के समर्थन से पैसा और सहानुभूति दोनों जुटा रहे हैं और इसके दम पर वे म्यांमार की सेना के विरुद्ध अत्याधुनिक हथियार और ड्रोन तक का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये उग्रवाद भारत की सीमा के निकट म्यांमार के कई सैन्य ठिकानों पर कब्जा करने में सफल हुए हैं। म्यांमार की वायुसेना भी भारतीय सीमा के निकट इन उग्रवादियों पर बमबारी कर रही है। ये उग्रवादी गुट इतने बेलगाम हो चुके हैं कि भारत म्यांमार सीमा के कई क्षेत्रों पर कब्जा करना अब इनका घोषित लक्ष्य है। इसका अर्थ होगा कि एक तरह से हमारे पड़ोसी बदल जाएंगे। यह क्षेत्र उस गोल्डन ट्रायंगल का हिस्सा है जो आप देखिए पूरी दुनिया में ड्रग्स के अवैध उत्पादन एवं व्यापार के लिए कुख्यात है। ये उग्रवादी संगठन पैसा जुटाने के लिए ड्रग्स की अवैध तस्करी भी कर सक्रिय है और इनकी मिजोरम, मणिपुर के पहाड़ी हिस्सों में बने बसे कुकी चीनी कुकी चीन समुदाय में गहरी पैठ है। सीमा पर भी इस समुदाय की आबादी फैली हुई है। इससे उपजी राजनीति और हिंसा के चलते ही मणिपुर महीनों से हिंसाग्रस्त है। मिजोरम में इस समुदाय का बाहुल्य है और वहाँ की पिछली जोरमथंगा सरकार भी म्यांमार से आने वाले वाली कुकी चिन उग्रवादियों और अन्य शरणार्थियों को भी केंद्र सरकार के निर्देशों के विरुद्ध जाकर भी शरण देती रही है। इन प्रदेशों के अन्य समुदायों का आरोप है कि म्यांमार से आने वाले ये लोग शरणार्थी शिविरों में नहीं ना रह कर अलग बस्तियां या गांव बसा लेते हैं या भीड़ में गुम हो जाते हैं। इससे इन राज्यों का जनसांख्यिकीय संतुलन बिगड़ रहा है। असल में आप देखिए भारत में म्यांमार सीमा का परिस्थितियां भी पाकिस्तान अफगानिस्तान सीमा के हालात मेल खाती हैं। और आप देखिए वहाँ भी सीमा के दोनों ओर पश्तून हैं, हथियारबंद उग्रवादी संगठन, हिंसा का बोलबाला, ड्रग्स तस्करी, अवैध शरणार्थी, स्थानीय सरकार की आतंकियों से सहानुभूति और विदेशी खुफिया एजेंसियों की सक्रियता जैसे पहलू प्रभावित हैं। और ऐसे में आप देखिए म्यांमार सीमा पर यह स्थिति ज़्यादा लंबी खिंची तो भारत की सुरक्षा के लिए चुनौती बढ़ाएगी। पूर्वी सीमा से सटे दूसरे देश बांग्लादेश में भी हालात कम चुनौतीपूर्ण नहीं है। वहाँ चुनाव आप देखिए निकट हैं और पश्चिमी देश शेख हसीना सरकार को वापस आता नहीं देखना चाहते हैं। शेख हसीना का आरोप है कि अमेरिका और अन्य पश्चिमी देश उनकी सरकार उनकी सरकार का तख्ता पलट कर विपक्ष को सत्ता में लाना चाहती। बांग्लादेश में भी विपक्ष की नेता खालिदा जिया, जिन्हें कट्टरपंथी इस्लामिक संगठनों और सेना में चरमपंथी इस्लामिक तत्वों का समर्थन हासिल है। वैसे बांग्लादेश में चाहे जिस पार्टी की सरकार हो, वहां अल्पसंख्यक हिंदुओं का उत्पीड़न ही होता रहा है। और आप देखिए इसके बावजूद तुलनात्मक रूप से शेख हसीना भारत के लिए बेहतर विकल्प रही है, क्योंकि उन्होंने जहां तक संभव हो सका इस्लामिक इस्लामिक कट्टरपंथियों और पाकिस्तान परस्त तत्वों पर लगाम लगाने का प्रयास किया है। उन्होंने आप देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के युद्ध अपराधों अपराधियों को फांसी के तख्ते तक भी पहुंचाया है। और इसके उलट अगर खालिदा जिया सत्ता में आती हैं तो इस्लामिक चरमपंथियों और पाकिस्तान की बांग्लादेशी सत्ता पर पकड़ मजबूत होगी। और अमेरिका शेख हसीना सरकार पर मानवाधिकारों के उल्लंघन और निष्पक्ष चुनाव को रोकने के लिए विपक्षी दलों के दमन के आरोप भी लगा रही हैं। यह सही है कि शेख हसीना सरकार ने लगभग दस हजार विपक्षी राजनीतिक, आप देखेंगे राजनीतिक।
राजनीतिक कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया है, लेकिन इनमें से अधिकांश वही हैं जो जमात इस्लामी और बांग्लादेश नेशनल पार्टी के सदस्य हैं। ये लोग उन्नीस सौ इकहत्तर से तमाम नरसंहारों, हत्याकांडों, उपद्रवों में शामिल रहे हैं और इसलिए उनके स्वतंत्र रहते भी निष्पक्ष चुनाव संभव नहीं है। अगली अगर पिछली बार की तरह खालिदा जिया की पार्टी बीएनपी भी इस बार भी चुनाव का बहिष्कार करती है तो वो भी गुस्से और कट्टरपंथ को ही हवा देगा। और सीधे शब्दों में आप देखिए कहें तो अगले पाँच वर्षों में बांग्लादेश को लेकर भी भारत की चुनौती बढ़ने वाली है। ऐसे में आवश्यक है कि भारत, म्यांमार, बांग्लादेश में कायम इन संगठनों का दीर्घकालिक समाधान तलाशने का प्रयास करे, अन्यथा पूर्वी मोर्चे पर भी उसके लिए बड़ी समस्या उत्पन्न होगी। लेखक काउंसिल ऑफ स्ट्रेटेजिक अफेयर से समुद्र सामरिक विश्लेषक हैं। चलिए, इनका नाम है, आप देखते हैं दिव्य कुमार सोती, इनके द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया। सपने के साकार होने की प्रतीक्षा। या आप देखते हैं कि मुझे वह दिन आज भी अच्छी तरह याद है जब मैं उन्नीस सौ बानवे में उथल पुथल भरे माहौल के बीच अयोध्या पहुंचा। उस समय मेरी उम्र मात्र सोलह साल की थी। उन दिनों की यादें आज भी मेरे रोंगटे खड़े कर देती हैं। और देश भर में आप देखते हैं, देश भर से हम हर उम्र के हजारों श्रद्धालु अयोध्या में जुटे हुए थे। मौसम और माहौल की तमाम मुश्किलों के बावजूद जय श्री राम के गगनभेदी नारे हवा में गूंज रहे थे और मुझे आध्यात्मिक एहसास दे रहे थे कि युवा, बूढ़े और महिलाएं सभी श्री राम जन्मभूमि मंदिर की पुनः प्राप्ति के लिए इस आंदोलन में शामिल हुए। बाईस जनवरी को प्रतीक्षा कर रहा है ना, जब श्री राम जन्मभूमि मंदिर में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होगी तो उसी की बातें हो रही हैं ये सब, क्योंकि भव्य राम मंदिर बन रहा है अयोध्या में, आप सभी जानते हैं, और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था इस पर। अपनी खोज, जीवन पर्यंत हम कुछ ना कुछ खोजते ही रहते हैं। यह खोज वैसे ही प्रस्तुत है जैसे बीज में अंकुर छिपा होता है। हमने धन खोजा, हमने नाना प्रकार के संसाधन खोजे, विज्ञान की खोज से सुख सुविधाओं को जुटाया, चिकित्सा के साधन, औषधियाँ खोजने खोजने पर भी स्वास्थ्य में गिरावट नहीं रोक पाए। वो बोध हुआ कि बोध हुआ कि मृत्यु पर धन और सुविधाएं यही रह जाते हैं। सारा जीवन विभिन्न प्रकार की खोज में बिता देने के बाद अंत में अनुभव हुआ कि जो कुछ भी खोजा वह सब सारहीन है। चलिए, अच्छा कॉलम लिखा जाता है। ये आप देखते हैं कि नेहरू जी की गलतियां बता रहे हैं। जब लोकसभा में जम्मू कश्मीर से संबंधित दो विधेयकों पर चर्चा के समय गृह मंत्री अमित शाह ने यह जो कहा कि प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की गलतियों के चलते इस राज्य का एक हिस्सा पाकिस्तान के कब्जे में चला गया, वह एक ऐसा तथ्य है जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। गृह मंत्री के इस निष्कर्ष से भी असहमत असहमत नहीं हुआ जा सकती। यदि नेहरू जी कश्मीर मामले को संयुक्त राष्ट्र नहीं ले जाते तो गुलाम कश्मीर भारत का हिस्सा होता। संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
और आप देखिए, यह समझा जा सकता है कि कांग्रेस के सदस्यों को गृह मंत्री की बातें रास नहीं आई हैं, लेकिन इससे यह सच्चाई नहीं बदलने वाली कि यदि नेहरू पाकिस्तान के कब्जे वाले क्षेत्रों की ओर बढ़ती भारतीय सेना को सेना को रोककर संघर्ष विराम की घोषणा नहीं करते तो वह गुलाम कश्मीर को मुक्त कराने में समर्थ हो जाती। यह उल्लेखनीय है कि स्वयं नेहरू जी ने शेख अब्दुल्ला को लिखे गए एक पत्र में यह माना कि संघर्ष विराम हमारा फैसला अपेक्षित नतीजे नहीं दे सका। और आखिर जब हम स्वयं उन्होंने अपनी गलतियों का आभास किया, तब फिर कांग्रेस के नेताओं का उनकी अनदेखी करने का क्या उचित है। और आप देखिए, नेहरू जी की गलतियों का एक उदाहरण अनुच्छेद 370 भी बना। इन इस विभाजनकारी अनुच्छेद ने न ने केवल एक देश दो विधान की विधान की स्थिति ही निर्मित नहीं की, बल्कि जम्मू कश्मीर में अलगाववाद को भी पोषित किया है। और इसी अलगाववाद चलते पाकिस्तान को जम्मू कश्मीर में हस्तक्षेप करने का अवसर मिला और इसके हस्तक्षेप के कारण ही अलगाववाद ने आतंकवाद का रूप लिया। यह सही है कि जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान पर आयोजित आतंकवाद का खात्मा होना अभी शेष है, लेकिन इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि अनुच्छेद 370 हटने के बाद से आतंकी घटनाओं पर एक बड़ी हद तक लगाम लगी। एक बात और आपको बता दूं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि उस समय की जो परिस्थितियां थीं, हो सकता है कि नेहरू के सामने कोई विकल्प ना हो, क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे साथ अमेरिका नहीं खड़ा हुआ था। आप देखिए उस समय हम लोग नए नए आज़ाद हुए थे, तो ये भी कहा जाता है। बाकी आप लोग समझदार हैं, सोचते रहिए आप लोगों को जिसे जिम्मेदार ठहराना हो। और मैं कहता हूँ कि गलती हुई है तो उसमें आप देखते हैं वो भी इंसान थे, उनसे भी गलतियां हुई होगी, सबसे होते हैं हमसे आपसे। सबसे बड़ा धर्म, ये सरकारी अस्पतालों के अधिकांश चिकित्सक जैसे जैसे वरिष्ठ पदों की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे भी मरीजों का इलाज करने के प्रति उदासीन हो जाते हैं। इसलिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मेडिकल कॉलेजों के प्रिंसिपलों और वरिष्ठ चिकित्सकों को निर्देश दिया कि ओ, वो वह ओपीडी में बैठकर मरीजों को भी जरूर देखें। सही बात है। ग्रीन क्रेडिट पहल से पर्यावरण संरक्षण। दुबई में आयोजित हो रहे संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन कॉप अट्ठाईस, ये अट्ठाईसवां है ना, और के समक्ष कार्बन उत्सर्जन में कटौती और जलवायु परिवर्तन का खतरा कम करने के निमित्त ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम का प्रस्ताव रखा है। इसके तहत कार्बन पद चिन्हों को कम करने के लिए व्यक्तियों, संगठनों, उद्योगों को कार्बन क्रेडिट प्रदान किया जाएगा, जिसका वे व्यवसाय के हित में इस्तेमाल कर पाएंगे। भारत में ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम की शुरुआत इसी वर्ष केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा की गई है। हालांकि यह अवधारणा वर्ष उन्नीस सौ बानवे की क्योटो प्रोटोकॉल के दौरान सामने आई थी। ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम में पौधारोपण, जल प्रबंधन, सतत कृषि, प्रदूषण और मैंग्रोव जैसे संरक्षण जैसी आठ गतिविधियां सम्मिलित हैं। इन गतिविधियों को बढ़ावा देने से पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा मिलता है। इसके जरिए पर्यावरण संरक्षण गतिविधियां को प्रोत्साहित किया जा सकता है। ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन की भरपाई करने पर भी जोर देती है। इससे हरित आवरण में वृद्धि होती है और बंजर भूमि का दायरा कम होता है और इससे जलवायु परिवर्तन का खतरा कम किया जा सकता है। ग्रीन क्रेडिट की चाहत में पौधारोपण गतिविधियों को बढ़ावा देने से वायुमंडल से ग्रीन हाउस गैसों के अवशोषण की रफ्तार और देश भर में हरित आवरण को बढ़ाने में मदद मिलेगी। वहीं जल संसाधन के संरक्षण और संचयन पर ध्यान देने से देश भर में जल दुर्लभ दुर्लभता की समस्या को दूर किया जा सकता है और सतत कृषि को बढ़ावा देने से तात्पर्य उन गतिविधियों को प्रोत्साहित करना है जिससे आप देखिए मृदा की उर्वरता व अनाज की पौष्टिकता को बरकरार रखते हुए प्राकृतिक खेती पर जोर दिया जा सके। वहीं आप देखिए अपशिष्ट प्रबंधन आधारित ग्रीन क्रेडिट अपशिष्ट प्रबंधन के लिए टिकाऊ बेहतर प्रथाओं को बढ़ावा देती है और जिससे उसका संग्रह, पृथक्करण और उपचार सुनिश्चित किया जा सके और पृथ्वी को स्वच्छ बनाए स्वच्छ बनाया जा सके। प्रदूषण को कम करने के उपायों को बढ़ावा देने वाले व्यक्तियों व संस्थाओं को क्रेडिट प्रदान कर उन्हें पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रोत्साहित करना भी इसका उद्देश्य है। पर्यावरण संरक्षण के कार्यों को जब व्यवसायिक लाभ से जोड़ा जाता है तो ऐसी गतिविधियों में वृद्धि की संभावना अत्यधिक होती है। बहरहाल आप देखिए भारत की तर्ज पर दुनिया के विभिन्न देशों को ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम को अपनाना चाहिए। जब पर्यावरण संरक्षण के लिए इस तरह के कार्यक्रम लागू किए जाते हैं तो देश भर में पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में एक नई चेतना और ऊर्जा का विकास होता है। पर्यावरण संरक्षण का एक सामूहिक जिम्मेदारी है, लिहाजा इसमें हम ईमानदारी से अपनी हिस्सेदारी तय करनी होगी इसमें। चलिए ये भी आप देखें, यहाँ कॉलम रहते हैं छोटे छोटे, देख सकते हैं टिप्पणियाँ। हिंसा और शांति की धूप छांव में मणिपुर। मणिपुर की सुरक्षा का मुद्दा समूचे पूर्वोत्तर भारत की सुरक्षा से जुड़ा मसला है और इस राज्य में की संवेदनशील स्थिति को देखते हुए भारत सरकार ने शांति समझौते के प्रयासों को बढ़ाया और साथ ही उग्रवादी संगठनों के विरुद्ध हर संभव वैधानिक कार्रवाई भी की। वहीं निजातीय समुदाय को भी विश्वास में लेने का प्रयास किया, परंतु सरकार को किसी बड़े सकारात्मक परिणाम की प्राप्ति के लिए मणिपुर समेत पूर्वोत्तर के अन्य भागों में षड्यंत्रकारी गुटों और विदेशी षड्यंत्रकारी तत्वों से निपटने की प्रभावी रणनीति बनानी होगी। और आप देखिए जातीय हिंसा भी फैली हुई थी, मैती उग्रवादी संगठनों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की भी बात हो रही है। ये मिडिल क्लास होने का दर्द, ये खरी खरी तंज कसा जाता है। जातिवादी राजनीति के चेहरे पर थप्पड़, आप देखिए चुनाव जो हुआ उसका रिजल्ट कहा जा रहा है। बांग्लादेश चुनाव में भी इस बार तृणमूल, तो ये आप देखिए बंगा बंगाल में एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को कांग्रेस से अलग होकर बांग्लादेश की ममता बनर्जी ने तृणमूल कांग्रेस बनाई। वह 2011 में पार्टी राज्य सत्तारूढ़ हुई और पिछले 12 वर्षों से है। बांग्लादेश में भी तृणमूल नाम से एक पार्टी इस बार चुनाव में अखाड़े में है। गजब। ये आप देखिए रेपो रेट में किसी तरह के बदलाव की संभावना नहीं है। आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति की बैठक में शुरू, गवर्नर शक्तिकांत दास कल करेंगे आप देखिए फैसले का ऐलान। और देखिए एक बात और, आरबीआई की बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बैंक हो रही, बात हो रही, बैंकों का बैंक भी आप लोग कहते हैं, केंद्रीय बैंक है हमारी। और 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अब मौद्रिक नीति की बात कर लेता हूं क्योंकि कई बार ये चर्चा में रहती है। आप देखते हैं मौद्रिक नीति की, देखिए सबसे पहले तो आप लोगों को रेपो रेट की जो बात हो रही ना, रेपो रेट वह दर होती है जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक किसी भी तरह की धनराशि की एक तरह से दूसरे बैंकों को देखता है ना, उसी की बात हो रही है। तो ये भी याद रखिएगा।
और इसकी मौद्रिक नीति की बात करें तो मई 2016 में आरबीआई अधिनियम में संशोधन किया गया था ताकि देश के मौद्रिक नीति के ढांचे को संचालित करने के लिए केंद्रीय बैंकों को विधायी अधिदेश प्रदान किया जा सके। और इसमें आप देखते हैं छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखते हैं कि गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के पदेन अध्यक्ष के रूप में, उप राज्यपाल मौद्रिक नीति के प्रभावी के रूप में केंद्रीय बोर्ड द्वारा नामित किया जाने वाला बैंक का एक अधिकारी और अन्य केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त तीन सदस्य होते हैं। नियुक्तियों की ऐसे अर्थशास्त्र, बैंकिंग या वित्त या मौद्रिक नीति के क्षेत्र में ज्ञान अनुभव रखने वाले सक्षम व्यक्तियों से संबंधित होनी चाहिए एक तरह से। सेंसेक्स से रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचा निफ्टी इक्कीस हजार के, के अंक के करीब है। स्टार्टअप स्टेमनी ने बंद किया अपना परिचालन, buy now pay later startup ने। गुजरात में बनेगी मारुति की पहली इलेक्ट्रिक एसयूवी। प्रशांत कुमार को ए एस ए ए आई का दोबारा अध्यक्ष चुना गया है, ये आप देखेंगे। सरकार इरकान में बेचेगी आठ प्रतिशत हिस्सेदारी, ये आप देखिए। रेल उपक्रम इरकान में। प्याज और टमाटर की बढ़ती कीमतों में महंगी हुई भोजन भोजन की थाली। वाहनों की बिक्री रिकॉर्ड स्तर पर पहुंची इस बार, भी आप देखेंगे। और सभी ग्राहकों को बिल देना होगा अनिवार्य, अब ऐसा कहा जाए। देश में ही बनते हैं निन्यानवे परसेंट मोबाइल हैंडसेट, चंद्रशेखर कह रहे हैं, राजीव चंद्रशेखर कह रहे हैं, ये बात आप देखेंगे। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा आप लोग, ठीक है। ये आपकी अंतर्राष्ट्रीय खबरें हैं। अमेरिकी संसद के लिए भारतवंशी लड़ेंगी चुनाव, कश्मीर से है नाता इनका। भारतवंशी भारतवंशी क्रिस्टल कॉल की बात हो रही है, इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। और ये आप देखिए कि गाजा और इजराइल में जो हमले चल रहे हैं उसी की तस्वीर दिखाई दे रही है। इटली ने आधिकारिक तौर पर चीन के बी आर आई प्रोजेक्ट से हाथ खींचा। ये आप देखिए जो ड्रीम प्रोजेक्ट है ना चीन का, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसी की बात हो रही है। 2019 में बी आर आई में शामिल हुआ होने वाला एकमात्र जी सेवन देश था इटली। और आप सभी जानते हैं कि देखिए हम लोग इसका विरोध करते हैं क्योंकि हमारे जो पीओके वाला हिस्सा था ना उससे होकर जाता था ये, ठीक है। भारतीय पेशेवरों के समूह ने ब्रिटेन में नई वीजा योजना पर जताई चिंता। वीएपीआईओ के संस्थापक ने कहा कि डॉक्टर और नर्सों पर यह नियम नहीं लागू होना चाहिए। गृह मंत्री क्लेवरली ने गत दिवस संसद में नए नियमों वाली पांच सूची योजना पेश की थी ना, पांच सूत्री। ये आप देखिए सिंगापुर में भारतवंशी उपन्यासकार को मिला प्रतिष्ठित कला सम्मान। ये आप देखिए भारतवंशी उपन्यासकार मीरा चंद को सिंगापुर के प्रतिष्ठित कला सम्मान कल्चरल मेडलियन से सम्मानित किया गया है, आप देखेंगे। और प्रत्येक विजेता को अस्सी हजार डॉलर की राशि भी दी जाती है इसमें।
चलिए, ये मीरा का जन्म लंदन में हुआ और उन्होंने वहाँ वहीं शिक्षा प्राप्त की। उनकी माँ स्विस मूल की और पिता भारतीय थे। उन्नीस सौ बासठ में पति संग जापान गई। उन्नीस सौ इकहत्तर में मुंबई पहुंची और पाँच साल रही। मुंबई में ही उन्होंने लेखन का कार्य शुरू किया। मीरा को बहुसांस्कृतिक समाज के चित्रण के लिए जाना जाता है। उनकी रचना द पेटेंट केज को उन्नीस सौ छियासी में बुकर पुरस्कार के लिए सूचीबद्ध किया गया था। स्वीडन ने अमेरिका से रक्षा समझौते कर सैन्य अड्डों में आने की छूट की है। नाटो में शामिल होने के लिए स्वीडन और फिनलैंड ने किया था आवेदन। नाटो आप देखिए काफी चर्चा में बना रहता है और जो आप देखते हैं यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध हो रहा है ना, इसमें कहा जा रहा है कि नाटो का बड़ा योगदान है, नाटो की वजह से हो रहा है। इसका देखिए the North Atlantic Treaty Organization की बात हो रही, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर अगर आप लोग देखें तो ब्रुसेल्स से बेल्जियम में देखने को मिलेगा। इकतीस सदस्य हैं इसके मेंबर हैं, ठीक है। तो ये भी आप देखेंगे। अमृता शेरगिल की हवेली को संग्रहालय बनाया जाएगा। मशहूर भारतीय चित्रकार के आवास को संरक्षित करेगा हंगरी। ट्रंप के चुनाव न लड़ने पर निश्चित नहीं हूं कि मैं भी लड़ूंगा, ये बाइडन कह रहे हैं। चलिए, ईरान ने अंतरिक्ष में भेजा जैविक कैप्सूल, आप देखेंगे। संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब की यात्रा पर पहुंचे पुतिन साहब। एक खेल का क्षेत्र है और मुझे लगता है क्रिकेट तो आप लोग पसंद करते हैं तो एक एक बॉल देखते होंगे। डीडीसीए का ट्रायल बना दंगल, जमकर हंगामा दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ की। इंडिया कैपिटल्स ने थामा गुजरात जायंट्स का सफर। हॉकी टीम को आत्ममुग्धता से बचना होगा। वार्नर के विकल्प का चयन क्लास के आधार पर करें, ख्वाजा कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट बल्लेबाज। आईसीसी ने टी ट्वेंटी विश्व कप स्थलों पर निरीक्षण शुरू किया है अब। चलिए भी आप देखें, ये आप देखिए बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक के पात्र नहीं है, पटना हाईकोर्ट कह रहा है इसमें। एआई चैटबॉट ने बदली दुनिया, ये आप देखते हैं कि एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ना, उसकी बात हो रही है, टेक्नोलॉजी, तो ये भी आप लोग देखेंगे। चलिए, यूनेस्को की सांस्कृतिक सूची में शामिल हुआ गरबा। गुजराती नो गुजराती लोक नृत्य जीवन के उत्सव व एकता का प्रतीक है। और यूनेस्को की बात करें तो देखिए इसके बारे में आपको जानना चाहिए, इस तरह के संगठनों के बारे में जरूर जानना चाहिए, मैं आप लोगों से हमेशा कह रहा हूं, समझ रहे हैं आप लोग। यूनेस्को की अगर हम बात करें तो the United Nation Educational Scientific and Cultural Organization की बात हो रही। सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा।
एक ट्रांसजेंडर रेशमा बनी पटना विश्वविद्यालय की सीनेट सदस्य। यहाँ भी आपको जनरल नॉलेज की जानकारी मिल जाती, परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पॉइंट मिल जाते हैं। दूसरी, ये दूसरी दुनिया में पहली बार जहरीली इंजेक्शन ने से दी गई थी मौत की सजा। उन्नीस सौ बयासी में आज ही चार्ल्स ब्रुक्स जूनियर जहरीली इंजेक्शन से मौत की सजा पाने वाला पहला व्यक्ति बना था। और आप देखिए अमेरिका के टेक्सास शहर में उसे जहरीली इंजेक्शन दिया गया था और इससे दिल की धड़कन रुकने से उसकी मौत हो गई थी। यह एक मैके, मैकेनिक की हत्या के मामले में उसे यह सजा मिली थी। अंतरिक्ष से ली गई पृथ्वी की सबसे सुंदर तस्वीर ब्लू मार्बल। उन्नीस सौ बहत्तर में आज ही नासा की आखिरी मानव मिशन अपोलो सत्रह के क्रू ने अंतरिक्ष यान से पृथ्वी की सबसे शानदार तस्वीर खींची थी। ऐसा पहली बार हुआ था जब पृथ्वी की किसी तस्वीर में दक्षिण दक्षिण पूर्वी नजर आया और इस तस्वीर को ब्लू मार्शल कहते हैं। नासा ने तस्वीर का श्रेय क्रू को दिया था। बाघा जतिन ने बंगाल के हर जिले में तैयार किए क्रांतिकारी। क्रांतिकारी जतिन नाथ मुखर्जी का जन्म आज ही के दिन अठारह सौ उन्यासी में अविभाजित भारत के नादिया जिले बांग्लादेश में हुआ था। उन्नीस सौ छह में गांव में घुसाए बंगाल टाइगर को उन्होंने अकेले ही मार डाला। इसके बाद उन्हें बाघा जतिन जतिन उपनाम मिला। बाद में क्रांतिकारी गतिविधियों की ओर आकर्षित हुए और हावड़ा गैंग के केस में गिरफ्तार भी हुए। सशक्त संघर्ष के लिए जर्मनी से हथियारों की खेप आनी थी। योजना लीक हो गई और उन्नीस सौ पंद्रह में आप देखिए कांग्रेस के साथ गोलीबारी में जतिन घायल हो गए और दस सितंबर को बलिदान हो गए थे। ऐसी होती है पत्ती की भीतरी संरचना पुरुष की तस्वीर देख सकते हैं। पेड़ से टूटकर गिरे हुए पत्ते अक्सर सभी ने देखे होंगे, लेकिन पत्ते की माइक्रो इमेज सी यह देखने में मंगल ग्रह जैसा नजर आता है। आंखों के स्कैन से किडनी की सेहत का चलेगा पता। Three D eye scan kidney के स्वास्थ्य के बारे में दे सकता है महत्वपूर्ण जानकारी, खुलेगा नया रास्ता। और आप देखिए कि ज्यों ज्यों किडनी काम करना बंद कर देती वैसे वैसे रेटिना पतली होती जाती है। चार दो सौ चार रोगियों की ओसीटी छवियों को देखा गया। छियासी मरीजों ऐसे हैं जिनमें प्रत्यारोपी रोगी भी शामिल हैं। ट्रांसप्लांट होते ही स्टेना की मोटाई बढ़ने लगती है। क्रोनिक किडनी रोग वाले रोगियों में रेटिना पतले थे। अध्ययन से ये पता चला है कि जैसे जैसे किडनी की कार्य क्षमता में गिरावट आई, रेटिना का पतला होता गया। और जब एक सफल प्रत्यारोपण के बाद किडनी की काया कार्य प्रणाली बहाल हो गई तो ये परिवर्तन उलट गए। किडनी ट्रांस ट्रांसप्लांट के बाद रेटिना की मोटाई तेजी से बढ़ती हुई देखी गई। ये भी आप देखें, नींद में सांस लेने की समस्या से पीड़ित कुछ बच्चों के लिए सर्जरी लाभदायक है, अनुसंधान कह रहा है। बंजर भूमि में प्राण फूंकने फूंकेंगे कांच के पाउडर। आईआईटी बीएचयू के विज्ञानियों ने कांच के अंदर आवश्यक रसायन गुण को विकसित किया है। सेरेमिक इंजीनियरिंग विभाग की शोध से कृषि क्षेत्र में खुलेगा परिवर्तन करा है। एक मिनट में छब्बीस बर्पी पुल अप्स का बनाया रिकॉर्ड ये अमेरिका में। ये मूवियों से जुड़ी खबरें हैं। चलिए, और इस तरह से आप देखेंगे आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए और एंजॉय करते रहिए। आपका कोई अगर सवाल हो, सुझाव हो तो मुझे बता सकते हैं। बाकी आप लोग मेहनत करते रहिए। शुभकामना है मेरी तरफ से। ईमानदारी से मेहनत करिए, देखिए, ठीक है।